मंगलवार को दिली के पस्वियार इलाके में एक अग्यात बच्टी ने बारत साल की एक बच्ची का योन सोसन किया बच्ची एम्स में भरती कराया गया है जहां उसकी हालत कम भीर बनी हुई है पीटता के सरीर पर चोटके निसान है आरोपी को पता लगाने के लिए पुलिस पडोसियों से पूस्ताच करने में लगी हुए है साथ ही आसपास के सीसी टीवी कैमरों की फोटेश को खंगाला जा रहा है एक हिस्ट्री सीचर आरोपी करसन हत्या के चार मामलों में सामिल है आरोपी एक 33 वर्षी अवेक्ती है और उस पर हत्या सहित चार आपरादिक मामले दर्जे आगे की जहां चल रही है पुलिस ने कहा है कि उन्हें घटना की सूचना मंगलवार साम को मिली पड़ोसियों ने पीडित को खुन मिलत पर देखने के बाद पुलिस और उसके माता-पिता को सूचना दी बच्ची को पास के ही एक अस्पताल में ले जाएगा जहां से प्रात्मी कुप्चार के बाद उसे इम्स में रैपर कर दिया गया पुलिस ने इन्स मामले में धारा 307 हत्या का प्रियास और पास को एक्ट के तहट F.I.R. दज कर ली गई है कि उनको सक्से सक्साजा मिले और परिवार को हम 10 लाक रुपे का सरकार की तरफ से मुआफ़ा देंगे वैसे तो जो कुछ हुआ उसका कोई मुआफ़ा बनता नहीं है बहुत घिनोना काम हुआ लेकिन सरकार के तरफ से ये मदद साहे तराशी हम परिवार के तो सबह दिल्ली पुलिस के अधिकाली से बाती है तो साफकोर पर कहना है कि ताकि अच्छी की अस्वोई नहीं हुआ है मुझे नहीं बता मैं उसके उपर टिपनी नहीं करना चाहूंगा मैं आपको वो बता रहा हूं जो भी मेरी डॉक्तर के साथ 4th of August, a 12-year-old child was assaulted. A case under FOXO was registered. This is a grave crime against humanity. So we immediately formed more than 20 teams led by Dr. Kohn, the DCP of Outer District. These teams have scanned hundreds of CCTV footage, interrogated all the suspects who have a similar background as well as conducted local enquiries. Finally, they have zeroed in on one crime suspect who was interrogated. During his interrogation, he has corroborated the sequence of events leading to the assault on the child. The person has been arrested. His name is Grishan. He is a 33-year-old man. He has four criminal cases against him. One is of murder, another of attempt to murder as well as of burglary. Finally, they have zeroed in on one crime suspect who was interrogated. During his interrogation, he has corroborated the sequence of events leading to the assault on the child. 6th of August, a 5th of August, a 2-year-old man owned by our female일ro criminal charges associated with rape. झाल झाल